Hi friends, we are going to solving this question. Question देखते हैं, find the fourth proportional to the number. ठीक है, जो भी गिवन नंबर है इस गिवन नंबर का मुझे क्या फाइंड आउट करना है, फोर्थ proportional. ठीक है, सबसे पहले हम देखते हैं कि प्रोपोर्शन क्या है, देन उसके बाद देखते हैं कि फर्स्ट प्रोपोर्शन क्या है, सेकंड प्रोपोर्शन क्या है, थर्ड प्रोपोर्शन क्या है एंड फोर्थ proportion, प्रोपोर्शन क्या है। ठीक है, तो देखो, जब देखो सपोज मान लो आपका ए जो होता है ए रेशियो बी है, एक ए रेशियो हो गया और दूसरा आपका सी रेशियो डी है। ठीक है, अगर ये दोनों रेशियो, रेशियो एक दूसरे के क्या है आपका इक्विवेलेंट है, जब इक्विवेलेंट है तो इसे हम प्रोपोर्शनल से शो करते हैं डबल कोमा से। ठीक है, ये आपका प्रोपोर्शन है। ठीक है, और इसमें जो होता है ये जो होता है ए है, इसको हम कहते हैं, क्या कहते हैं, फर्स्ट प्रोपोर्शन कहते हैं। ठीक है, फर्स्ट प्रोपोर्शन कहते हैं। ठीक है, ये समझ जाइएगा, फर्स्ट प्रोपोर्शन है, ये, ये आपका बी है, यह आपका जो है बी है। ठीक है, इस बी को हम कहते हैं सेकंड प्रोपोर्शन। ठीक है, सेकंड प्रोपोर्शन, प्रोपोर्शन, सेकंड प्रोपोर्शन, और ये सी जो है आपका थर्ड प्रोपोर्शन है, और डी जो है आपका यह आपका फोर्थ प्रोपोर्शन है। तो मुझे इस डी के वैल्यू को ही इवैल्यूएट करनी है, फाइंड आउट करना है। ठीक है, तो देखो, तो सबसे पहले हम लिख दे रहे हैं, फर्स्ट क्वेश्चन सॉल्व कर रहे हैं। फर्स्ट क्वेश्चन में आपका है eight thirty six and then six. ठीक है, तो आपको क्या करना है, फोर्थ प्रोपोर्शन फाइंड आउट करना है। तो हम क्या करें, let the fourth pro proportion, let the fourth proportion be x. हमने उसे एक्स मान लिया। तो प्रोपोर्शन कैसे प्रोपोर्शन को आप रिप्रेजेंट करते हो, जैसे eight ratio thirty six proportion to six ratio आपका एक्स, क्योंकि आपका यही जो होता है एक्स, यही जो होता है आपका फोर्थ प्रोपोर्शन है। ठीक है, तो देखो एक और चीज आप समझो कि जैसे आपका लिखा रहता है ए रेशियो बी, तो ए रेशियो बी को आप ऐसे लिख सकते हो फ्रैक्शन में ए बाई बी को, अगेन आप इसे फ्रैक्शन रेशियो के रूप में भी लिख सकते हो। ठीक है, तो देखो, तो एट बाई, तो देख, ठीक है, eight ratio thirty six, eight thirty six कैसे लिखोगे, एट बाई थर्टी सिक्स। ठीक है, उसके बाद जो होता है, अगर ऐसे भी सॉल्व कर सकते, देखो एक और आपको मेथड बताऊंगा। ठीक है, और प्रोपोर्शन को कैसे लिख सकते हो आप, इक्वल कर सकते हो, देन इस रेशियो को सिक्स बाई एक्स। ठीक है, देन देखो अब क्रॉस मल्टीप्लाई करोगे, जैसे क्रॉस मल्टीप्लाई करोगे तो आपका eight into x equal to six into thirty six हो गया। ठीक है, थर्टी सिक्स हो गया। उसके बाद देखो तो आपका x equal to तो six into thirty six by eight हो गया, ठीक है। उसके बाद फोर से कैंसिल, फोर टू ज़ा, फोर टू ज़ा एट और फोर नाइन ज़ा thirty six, and then two से इस सिक्स को टू से कैंसिल करो कितना बार में, थ्री बार में, तो कितना आ गया आपका x equal to twenty seven आ गया, ठीक है। और एक दूसरा मेथड जान जाओ, दूसरा मेथड भी मैं आपको बता दे रहा हूँ। सपोज देख लो कि आपका क्या है, अगर मान लो कि A ratio B proportion to C ratio D है, ऐसे है, तो आपको डी की वैल्यू को इवेल्युएट करना है, समझो आप अच्छा से। तो देखो फर्स्ट को और इस लास्ट टर्म को हम क्या कहते हैं, फर्स्ट और लास्ट टर्म कहते हैं, इसे कहते हैं हम लोग क्या कहते हैं, इसे कहते हैं हम लोग extreme term, extreme, extreme terms, ठीक है, एक्सट्रीम टर्म्स कहते हैं। और इसमें जो आपका ये बी जो है और सी, इसे कहते हैं एक्सट्रीम, सॉरी इसको कहते हैं हम लोग मीन टर्म, मीन टर्म्स कहते हैं, ठीक है। तो देखो, तो प्रोपोर्शन का एक जो था फॉर्मूला होता है कि product of, product of, product of extreme, मतलब एक्सट्रीम टर्म्स, टर्म्स कहो या एक्सट्रीम्स कहो, product of extremes equal to product of means, ठीक है, product of extremes equal to product of means, ठीक है। Then देखो, तो आपका प्रोडक्ट ऑफ एक्सट्रीम्स क्या हो गया, तो आपका प्रोडक्ट ऑफ एक्सट्रीम हुआ ए और डी, फर्स्ट वाला और लास्ट वाला का प्रोडक्ट मतलब मल्टीप्लाई करो, तो आपका A into D equal to अब प्रोडक्ट ऑफ मीन्स, तो मीन्स मतलब बीच वाला, ये बी और सी है तो बी इंटू सी हो गया, ठीक है। तो उसके बाद देखो, अब इसके यहाँ पे देखो, मान लो आपका क्वेश्चन आपका यहाँ पे है, ये देखो यहाँ पे देखो, तो आपका एट रेशियो थर्टी सिक्स है proportional to six ratio x है, तो इसको कैसे लिख सकते हो, प्रोडक्ट ऑफ एक्सट्रीम मतलब एट इंटू एक्स, ठीक है, ऐसे लिखोगे ना, eight into x equal to आप thirty six into x, thirty six into x, ठीक है। Then thirty six, eight into x thirty six into six होगा, ठीक है। तो देखो एक्स इक्वल टू आपका thirty six into six by eight, उसके बाद जब इसे कैंसिल करोगे फोर टू ज़ा ए, फोर टू ज़ा एट एंड फोर नाइन ज़ा थर्टी सिक्स एंड टू सिक्स ज़ा, टू, टू थ्री ज़ा सिक्स, ठीक है। Then x equal to nine three ज़ा ट्वेंटी सेवन, मतलब x equal to twenty seven आ गया। तो मीन्स आपका जो प्रोपोर्शन क्या आ गया, प्रोपोर्शन जो है एट रेशियो थर्टी सिक्स उसके बाद क्या 6 रेशियो 27, जो 27 जो अभी आया आपका वह क्या है, फोर्थ proportion है, ठीक है। अब हम सेकंड क्वेश्चन देखते हैं, ठीक है। सेकंड क्वेश्चन देखो तो क्या हो गया, 5 हो गया, 7 हो गया और 30 हो गया। तो आपको फोर्थ proportion फाइंड आउट करना है, तो क्या लिखोगे, let the fourth proportion, let the fourth proportion be x, okay. Then तो proportion कैसे होगा, 5 ratio 7 proportion to 30 ratio x, मतलब यही आपका फोर्थ proportion हो गया। अब आपने अभी देखा है कि कैसे फाइंड आउट करो, product of extreme equal to product of mean, ठीक है। Product of, product of extremes equal to product of means, ठीक है। Product of extremes equal to product of means, तो प्रोडक्ट ऑफ एक्सट्रीम क्या है, तो 5 इंटू एक्स, यही ना जो फर्स्ट वाला और लास्ट वाला, तो 5 इंटू एक्स इक्वल टू और मीन टर्म क्या है, 7 इंटू थर्टी, 7 इंटू थर्टी, ठीक है। तो देखो x equal to 7 into 30 और जब मल्टीप्लाई में इधर आएगा डिवाइड बाई 5, तो 5 6 जा कितना होता है, 30 होता है। Then x equal to कितना हुआ, 42 हो गया। तो x equal to आपका कितना आया, 42, मतलब तो आपका जो फोर्थ proportion है कितना है, 42 है। अगर इसको proportion में रिप्रेजेंट करना चाहते, शो करना चाहते हो तो 5 ratio 7 proportion to 30 ratio 42 आप ऐसे कर सकते हो। नहीं तो आपको केवल पूछा है कि फोर्थ proportion को फाइंड आउट करो, तो x equal to 42 आपका आ गया, ठीक है। अब आप क्या करो, एक और लास्ट क्वेश्चन आपका थर्ड में देख लेते हैं अभी थर्ड क्वेश्चन, ठीक है। तो देखो इसमें जो आपका 2.8 है, उसके 14 है और 3.5 है। इसमें भी पूछा आपका फोर्थ proportion फाइंड आउट करो, तो क्या लिखोगे, first of all let the fourth proportion, let the fourth proportion be x, okay. Then तो आपको इसको पहले जो भी जो गिवन नंबर है इसको proportion में रिप्रेजेंट करो, ठीक है। तो 2.8 ratio 14 proportion to 3.5 ratio x, ठीक है। तो आप क्या जानते हैं proportion कंडीशन क्या होता है, उसका formula product of, product of extremes equal to product of means. तो प्रोडक्ट ऑफ एक्सट्रीम क्या होगा, फर्स्ट एंड लास्ट का मल्टीप्लाई, ठीक है। तो 2.8 into x equal to product of mean means 14 into 3.5, ठीक है। Then x equal to 14 into 3.5, आपका इधर मल्टीप्लाई में इधर आएगा तो डिवाइड में होगा, ठीक है। देन देखो जब यह डेसिमल को हटाओगे उसके बदले 1 और डेसिमल के बाद कितना डिजिट है, एक, देन एक जीरो। इस डेसिमल को हटाओगे तो एक होगा, उसके बाद कितना डिजिट है, एक है, एक, एक डिजिट है, देन एक जीरो पुट करो। तो देखो आपका जीरो से जीरो कैंसिल हो गया। उसके बाद देखो उसके बाद फोर्टी टू ज़ा कितना हो गया, फोर्टी टू ज़ा ट्वेंटी एट हो गया। देन एक्स इक्वल टू कितना हुआ आपका थर्टी फाइव बाई टू। अब इसको क्या करना है, आपको डेसिमल में कन्वर्ट करना है, और डेसिमल में कन्वर्ट करने के लिए क्या करोगे, इसे 2 से 35 को डिवाइड करोगे, ठीक है। अगर 2 से डिवाइड करोगे, इसे मैं क्या करो कि इसको 10 के पावर जो डिनोमिनेटर 2 है इसको 10 के पावर एन कर दो। तो कैसे होगा, 2 का जो 2 है उसको 10 का पावर एन जो था आप कैसे करोगे, तो देखो 10 का पावर अगर आप इसमें 5 से मल्टीप्लाई करते हो देन इसके नॉमिनेटर में भी 5 से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, ओके। तो ये कितना होगा, टू, टू फाइव ज़ा टेन, तो 10 का पावर 1 मीन्स होता है, हम बोल, हमने बोला है कि 10 के पावर एन मतलब 10 एन जो था आपका 1 2 3 4 कुछ भी हो सकता है। तो 10 का पावर 1 देन आपका कितना हो गया, तो फाइव फाइव ज़ा कितना हुआ ट्वेंटी फाइव एंड फाइव थ्री ज़ा फिफ्टीन, फाइव थ्री ज़ा फिफ्टीन, फिफ्टीन और टू जो होता है कितना हुआ फिफ्टीन और टू सेवनटीन बाई टेन। देन जो होता है x equal to one seven five by ten. Then जो होता है देखो ये आपका, आप क्या करना है, इसको डेसिमल में कन्वर्ट करना है, ठीक है। इस अब फ्रैक्शन को डेसिमल में कन्वर्ट कैसे करोगे, देखो अब कितना जीरो है, एक जीरो है, तो राइट से लेफ्ट की तरफ जाओ कितना, एक डिजिट, मतलब आपका डेसिमल यहाँ पे आएगा। मीन्स आपका x equal to seventeen point five आपका फोर्थ, फोर्थ जो होता है आपका प्रोपोर्शन होगा, ठीक है। तो अब आपको इसको प्रोपोर्शन में रिप्रेजेंट करो, तो क्या था 2.8 ratio 14 proportion to 3.5 ratio 17.5, okay. तो आपका यह प्रोपोर्शन यह जो है 17.5 जो है ये आपका फोर्थ प्रोपोर्शन है, यह 2.8 जो होता है फर्स्ट प्रोपोर्शन, 14 जो होता है सेकंड प्रोपोर्शन, 3.5 जो होता है थर्ड प्रोपोर्शन एंड 17.5 जो होता है आपका फोर्थ प्रोपोर्शन है, ठीक है। तो प्लीज़ दोस्तों अगर आपको वीडियो अच्छा लगे और आपके लिए हेल्पफुल है तो प्लीज़ चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब प्लीज़ जरूर करें। Okay, thank you friend.